Art and Education में आप सभी का स्वागत है। आज हम करेंगे प्रश्नावली 8.2 क्वेश्चन नंबर तीन व चार। तीसरे सवाल में एक दुकानदार चौबीस सौ रुपये में अस्सी वस्तुएँ खरीदता है और उन्हें सोलह प्रतिशत लाभ पर बेचता है। एक वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन नंबर तीन में अस्सी वस्तुओं का क्रय मूल्य चौबीस सौ रुपये, तो एक वस्तु का क्रय मूल्य हो जाएगा चौबीस सौ बटा में अस्सी, तीस रुपये। और लाभ प्रतिशत कितना है उसके विक्रय मूल्य पर? सोलह प्रतिशत। तो लाभ कितना हुआ? तीस गुणा में सोलह बटे सौ, जीरो से जीरो कट गई, सोलह तीन अड़तालीस बटा दस, चार रुपये अस्सी पैसे इसका लाभ आ गया। तो हमने निकालना क्या है, एक वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा। एक वस्तु का विक्रय मूल्य तीस रुपये में हम चार रुपये अस्सी पैसे जोड़ लेंगे, ये हो जाएगा चौंतीस रुपये अस्सी पैसे हमारा आंसर आ जाएगा। चौथा सवाल है, एक वस्तु का मूल्य पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये था, चार सौ पचास रुपये इसकी मरम्मत पर खर्च किए गए। यदि उसे पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है तो उसका विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। चौथे सवाल में एक वस्तु का मूल्य है पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये और मरम्मत पर खर्च किए चार सौ पचास रुपये, तो इन दोनों को मिलाकर उसका कुल क्रय मूल्य कितना हो गया, इनको जोड़ लेंगे हम, ये हो जाएगा पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये। और इसको बेचने पर लाभ प्रतिशत कितना है, पंद्रह प्रतिशत। तो हम पहले लाभ निकाल लेंगे और फिर विक्रय मूल्य निकाल लेंगे। तो लाभ कैसे निकलेगा, कुल क्रय मूल्य हो गया पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास गुणा में इसका पंद्रह प्रतिशत निकाल लेंगे, पंद्रह बटे सौ, जीरो से जीरो, पाँच तीन पंद्रह, पाँच दूनी दस, तो इसको हम गुणा कर लेंगे, पाँच तीन पंद्रह, नौ तीन सताईस और एक अट्ठाईस, और पाँच तीन पंद्रह और दो सत्रह, तीन और एक चार, चार हज़ार सात सौ पचासी बटा दो आ जाएगा। दो से भाग करेंगे तो ये आ जाएगा दो हज़ार तीन सौ बानवे रुपये पचास पैसे। अब हमने विक्रय मूल्य निकालना है, तो उसका कुल क्रय मूल्य कितना था? कुल क्रय मूल्य था पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये और इसमें हम ये लाभ जोड़ लेंगे दो हज़ार तीन सौ बानवे रुपये पचास पैसे और विक्रय मूल्य आ जाएगा अठारह हज़ार तीन सौ बयालीस रुपये पचास पैसे। ये हमारा आंसर आ जाएगा।